इकाई छे डाक्टर विक्रम सारा भाई कहानी एक ऐसे महान वैज्यानिक थे, जब वे मात्र दो वर्ष के थे, तब गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने भविश्यवानी की थी, कि यह बालक बड़ा होकर बहुत यशश्वी बनेगा, और उस बालक ने उनकी भविश्यवानी अपने कर्मों से सच साबित कर डाली, क डाक्टर विक्रम सारा भाई का जन्म 12 अगस्त सन 1912 को एहमदाबाग दे हुआ था, उनका परिवार एक प्रतिष्ठित उद्योगपती परिवार था, पिता का नाम अंबालाल तथा माता का नाम सरला देवी था, विक्रम सारा भाई आठ भाई बहन थे, बाल्यकाल से प्रतिभावान विक्रम सारा भाई के बच्पन का ये प्रसंग उनके सफलता हासिल करने के बुलंद इरादे को दर्शाता है, जब वह पांच-छे साल के थे, तो अपने परिवार के साथ शिमला गए, शिमला में उनके पिताश्री अंबालाल के नाम धेरो चि और डाग घर में डाल दिये, फिर क्या था, उनके नाम पर धेरो चिठी आने लगी, पिता ने देखा, तो उनके मन में बालक विक्रम के इस काम के पीछे के उद्धेश्य को जानने की इच्छा हुई, असलियत मालूम होने पर उन्हें हसी आई, लेकिन सफलता पाने की इच जानकर अच्छा भी लगा, जब वह आच साल के थे, तो साइकल पर विभिन कलाबाजियां करते और लोगों को अचंबित कर देते, उन्हें सासिक कारणा में प्रिय थे, गणित तथा भौती की किप्रती उनकी गहरी दिल्चस्पी थी, उन्होंने मैट्रिक के परिक्षा सन 1934 में पास की, सन 1934 से 37 में गुजरात कॉलेज एहमदाबाद से इंटर की पढ़ाई की, सन 1937 में इंग्लैंड चले गए, सन 1940 में केंब्रिज से गणित वभौती की में BSE की परिक्षा में सफलता प्राप्त की, तद पस्चात द्वितिय विश्वयुद्ध के शुरू होते ह विक्रम जाराभाई भारत लोटाए, भारत में उन्होंने सर सीवी रामन तठा डाक्टर हूमी भाबा का सानिध्य मिला, वहां रास्ट्रिय स्वतंत्रता आंदोलन से बड़े प्रभावित हुए, सन 1942 में वह म्रुणालीनी स्वामिनाथन के साथ विवास सुत्र में बंधे उन्होंने अंतरिक्ष की गहराईयों से आने वाले रहस्यमाई कॉस्पिक किरणों पर अनुसंधान करके कैम्ब्रिज विश्व विद्यालै से सन 1947 में पीचडी की उपाधी हासिल की, ब्रम्मांड तथा सौर मंडल के कई जटिल प्रश्नों का प्रायोगिक हल निकालने का डाक्टर विक्रम सारा भाई को प्राप्त है, यहां उन्ही का सुझाओ था कि कॉस्पिक किरणों पर प्रयोग के लिए हिमालय की उची चोटियां सर्वाधिक उपयुक्त व अनुकूल होगी, इसलिए भारत सरकार ने गुलमर्ग में वैगनानिक उपकरणों से लैस एक प पित हुई, जिससे वह आजन्म संबंध रहे। सन 1961 में वे पर्मानु उर्जा आयोक के सदस्य बनाए गए। डाक्टर भाभा की मृत्यू के पस्चात पर्मानु उर्जा संस्तानों का भार युवा वैज्ञानिक डाक्टर विक्रम सारा भाई के कंधों पर ही आ गया। उन्होंने भारती अनुसंधान के इंद्र का गठन किया। डाक्टर विक्रम सारा भाई इसके पहले अध्यक्ष बने। यह उनकी अगवाई एवं अथक परिश्रम का ही परिणाम है कि भारत में दूर संचार, दूर दर्शन, वह मौसम विज्ञान के लिए प्रक्षेपित, अनेक उपग्रह अंतरिक्ष में सफलता पुर्व कारे कर रहे हैं। निश्रस्त्री करण से संबंधित कई महत्वपूर्ण, आंतर राष्ट्रिय संस्ताओं में भी भारत के प्रतिनी धी रहे। डाक्टर विक्रम सारा भाई सन 1966 में International Council of Scientific Union के सदस्य रहे। सन 1966 में सयुक्त राष्ट्र संग में UNESCO के विज्ञान विभाग के अध्यक्ष बने। उन्हें Indian Geological Union का प्रमुख बनाया गया। डाक्टर विक्रम सारा भाई सन 1970 में वियेना शांती अंतर राष्ट्रिय अनुमंच के चौदवी परिशत के प्रमुख बने। सन 1971 में सयुक्त राष्ट्र संग परिशत के उपाध्यक्ष वबाद में विज्ञान विभाग के अध्यक्ष बनाये गए। वह केवल उच्चकोटी के वैग्यानिक ही नहीं थे, बलकि व्यस्तताओं के बावजूद कला, शिक्षा वह समाज के लिए परियाप्त समय निकाल देते थे। उनके ही प्रयासों से एहमदाबाद में लोक विज्ञान केंद्र एवं नहरो विका संस्तान की स्थापना हुई। यहां वह जन्त सामान्य की विज्ञान के प्रती रूची जागरित करने के लिए कार्य करते रहे। वह 21 दिसंबर सन 1971 की काली तारीक थी। डाक्टर विक्रम सारा भाई को त्रिविंद्रम के लांचिंग स्टेशन थुम्बा में कार्य निरिक्षक के लिए भेजा गया था। वहां एक होटल में ठैरे हुए थे। यही रिदय की गती रुकने से उनकी मृत्य हो गई। एक ऐसे महान वैज्यानिक थे। जब वे मात्र दो वर्ष के थे। तब गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने भविश्यवानी की थी कि यह बालक बड़ा होकर बहुत यशश्वी बनेगा। और उस बालक ने उनकी भविश्यवानी अपने कर्मों से सच साबित कर डा दाक्टर विक्रम सारा भाई का जन्म 12 अगस्त सन 1912 को एहमदाबाग दे हुआ था। उनका परिवार एक प्रतिष्ठित उद्योगपती परिवार था। पिता का नाम अंबालाल तथा माता का नाम सरला देवी था। विक्रम सारा भाई आठ भाई बहन थे। बाल्यकाल से प्रतिभावान विक्रम सारा भाई के बच्पन का ये प्रसंग उनके सफलता हासिल करने के बुलंद इरादे को दर्शाता है। जब वह पांच-छे साल के थे तो अपने परिवार के साथ शिमला गए। शिमला में उनके पिताश्री अंबालाल के नाम धेरो च पता लिखा और डाग घर में डाल दिये। फिर क्या था उनके नाम पर धेरो चिठी आने लगी। पिता ने देखा तो उनके मन में बालक विक्रम के इस काम के पीछे के उद्धेश्य को जानने की इच्छा हुई। असलियत मालूम होने पर उन्हें हसी आई। लेकिन सफलत पानी की इच्छा जानकर अच्छा भी लगा। जब वह आठ साल के थे तो साइकल पर विभिन कलाबाजियां करते और लोगों को अचंबित कर देते। उन्हें सासिक कारना में प्रिय थे। गणित तथा भौती की के प्रती उनकी गहरी दिल्चस्पी थी। उन्होंने मैट ट्रिक की परिक्षा सन 1934 में पास की। सन 1934 से 37 में गुजरात कॉलेज एहमदाबाद से इंटर की पढ़ाई की। सन 1937 में इंग्लेंड चले गए। सन 1940 में केंब्रिज से गणित वभौती की में B.Sc की परिक्षा में सफलता प्राप्त की। तद पस्चात द्वितिय विश् प्राभाई भारत लोटाए। भारत में उन्होंने सर सीवी रामन तठा डाक्टर हूमी भाबा का सानिध्य मिला। वहां रास्ट्रिय स्वतंत्रता आंदोलन से बड़े प्रभावित हुए। सन 1942 में वह म्रुणालीनी स्वामिनाथन के साथ विवास सूत्र में बंधे। उ पाधी हासिल की। ब्रह्मांड तथा सौर मंडल के कई जटिल प्रश्नों का प्रायोगिक हल निकालने का अश्रे डाक्टर विक्रम सारा भाई को प्राप्त है। यहां उन्ही का सुझाओ था कि कौस्पिक किरणों पर प्रयोग के लिए हिमालय की उची चोटियां अधिक उपयुक्त व अनुकूल होगी। इसलिए भारत सरकार ने गुलमर्ग में वैग्नानिक उपकरणों से लैस एक प्रयोग शाला स्तापित की। डाक्टर विक्रम सारा भाई के नीजी प्रयासों से सन 1947 में भौतिक अनुसंधान प्रयोग शाला एहमदाबाद में स्ता स्ताइल इंडस्ट्री रिसर्च एसोशेशन की आधार शिला रखी। भौतिक अनुसंधान प्रयोग शाला डाक्टर विक्रम सारा भाई परमाणु शक्ति, अंत्रिक्ष वीकिरण, सूर्य, ग्रैह, तारा, प्लाजमा भौतिकी और खगोल पर वह कार्य करते रहे। सन 1961 में वे परमाणु उर्जा आयोक के सदस्य बनाए गए। डाक्टर भाभा की मृत्यू के पस्चात परमाणु उर्जा संस्तानों का भार युवा वैज्ञानिक डाक्टर विक्रम सारा भाई के कंधों पर ही आ गया। उन्होंने भारती अनुसंधान केंद्र का गठन किया। ड अनुसम विज्ञान के लिए प्रक्षेपित अनेक उपग्रह अंतरिक्ष में सफलता पूर्वक कारे कर रहे हैं। डाक्टर विक्रम सारा भाई ने अपना संपूर्ण जीवन भारत तथा विज्ञान के समगर विकास के लिए समर्पत कर दिया। भारत के विकास में भूशन तथा सन 1972 में मरणोत्तर पद्म विभूशन जैसे अलंकरणों से नवाज आ गया। निशस्त्रीकरण से संबंधित कई महत्वपूर्ण आंतर राश्ट्रिय संस्ताओं में भी भारत के प्रतिनी धी रहे। डाक्टर विक्रम सारा भाई सन 1966 में इंटरनेशनल काउं साइन्टिफिक युनियन के सदस्य रहे। सन 1966 में सयुक्त राश्ट्र संग में युनेसको के विज्ञान विभाक के अध्यक्ष बने। उन्हें इंडियन जियोलोजिकल युनियन का प्रमुख बनाया गया। डाक्टर विक्रम सारा भाई सन 1970 में विएना शांती अंतराश् के प्रमुख बने। सन 1971 में सयुक्त राश्ट संग परिशत के उपाध्यक्ष वबाद में विज्ञान विभाक के अध्यक्ष बनाये गए। वह केवल उच्च कोटी के वैज्ञानिक ही नहीं थे। बलकि व्यस्तताओं के बावजूद कला, शिक्षा वह समाज के लिए पर वह जन सामान्य की विज्ञान के प्रती रूची जागरित करने के लिए कार्य करते रहे। वह 21 दिसंबर सन 1971 की काली तारीक थी। डाक्टर विक्रम सारा भाई को थ्रिविंद्रम के लांचिंग स्टेशन थुम्बा में कार्य निरिक्षक के लिए भेजा गया था। वहां एक होटल में ठैरे हुए थे, यही रिदय की गती रुकने से उनकी मृत्य हो गई। उनके निधन से विज्ञान में नीत नए आयामों को जोडने वाला एक जीवन चक्र सदा के लिए रुक गया। ऐसी महान प्रतिभाको शत शत नमन।